कक्षा छः, विषय संस्कृत, पाठ सोलह, सौवर्णकटिका। इसका हिंदी अर्थ स्वर्ण कटिंक। ततः प्रविशति दारकं गृहीत्वा रदनिका। रदनिका एहि वत्स शक्तिकया क्रीडावः। दारका सकरुणं रदनिके। किं मम एतया मृत्तिकाशकटिकया तामेव सौवर्णशक्तिकां देहि। रदनिका सनिवेदं निःश्वस्य जात। कुतोऽस्माकं सुवर्ण व्यवहारः तातस्य पुनरपि ऋच्छया सुवर्ण शक्तिकया क्रीडिष्यसि तद्यावद् विनोदयाम्येनम्। आर्यायाः वसन्तसेनायाः समीपम् उपसर्शयामि। उपसृत्य आर्ये प्रणमामि। वसन्तसेना राधानिके स्वागतम्। ते कस्य पुत्रोऽयं दारकः? अनलङ्कृतः शरीरोऽपि चन्द्रमुखः। आनन्दयति मम हृदयम्। रदनिका अशः खलु आर्यः चारुदत्तस्य पुत्रो रोहसेनो नाम। वसन्तसेना बाहु प्रसार्य एहि मे पुत्रम्। आलिडुङ् इत्यङ्के उपवेश्य अनुकृतमनेन पितुं रूपम्। रदनिका न केवलं रूपं शीलमपि तर्कयामि। अतेन आर्यः चारुदत्तः आत्मानं विनोदयति। वसन्तसेना अथ किन्निमित्तमेष रोदिति। रदनिका अतेन प्रतिवेशिक गृहपतिदारकस्य सुवर्णशक्तिकया क्रीडितं तेन च सानीता। ततः पुनस्तां मार्गयतो ममेयं मृत्तिका शक्तिका कृत्वा दत्ता। ततो भन्ति रदनिके किं मम एतया। इसका हिंदी अनुवाद कुछ इस प्रकार है। फिर रोती हुई महिला बेटी के साथ प्रवेश करती है। रदनिका ये बछड़ा है, चलो गाड़ी से खेलें। दारका करुणापूर्वक रोते हुए, इस मिट्टी की टोकरी के साथ वही सोने की टोकरी मुझे दे दो। रदनिका आहें भरते हुए, जाट, हमारा सुनहरा सौदा कहाँ है पिताजी? आप ऋचा की सुनहरी गाड़ी के साथ फिर से खेलेंगे, मैं तब तक उसका मनोरंजन करूंगा। मैं आर्य की वसंत सेना के पास जाऊंगा। आकर आर्य मैं नतमस्तक हूँ। वसंत सेना राधानिके स्वागत। ये बेटी किसका बेटा है? यहाँ तक कि उनका अलंकृत शरीर, उनका चांद सा मुख मेरे हृदय को प्रसन्न कर देता है। रदनिका ये वास्तव में चारुदत्त का पुत्र रोहसेना नामक कुलीन व्यक्ति है। वसंत सेना हाथ फैलाकर, यह मेरा बेटा है। गले लगाना। सोफे पर बैठकर उसके पिता का अनुकरणशील मन वाला रूप।
रदनिका, मैं न केवल दिखावे के लिए बल्कि चरित्र के लिए भी बहस करता हूँ। कुलीन चारुदत्त इसी से अपना मनोरंजन करते हैं। वसंत सेना, फिर वह क्यों रो रहा है? रदनिका, ये पड़ोसी गृह स्वामी की सुनहरी गाड़ी से खेला जाता था और वह उसे ले गया। फिर जब मैं फिर से उसकी तलाश कर रहा था तो मुझे यह मृत गाड़ी दी गई। फिर वह कहता है, राडानिके, मुझे इससे क्या लेना देना। मृत्तिकाशकटिकया तामेव सौवर्ण शक्तिकां देहि इति। वसंतसेना हा धिक् हा धिक् अयमपि नाम पर संपत्त्या संतप्यते। भगवन् कृत पुष्कर पथ पतित जल बिंदु सदृश क्रीडसि त्वं पुरुषभागधेयैः इति सम्राट जात। मारु सौवर्ण शक्तिकया क्रीडिष्यसि। दारक रदनिके काश रदनिका जात। आर्या ते जननी भवति। वसंतसेना जात। मुग्धेन मुखेन अतिकरुणं मन्त्रयसि येन आभरणानि अवतार्य रुदति। इदानीं ते जननी संवृता। तद् ग्रहणी एतमलङ्कारं सौवर्णशक्तिकां च घटय। रदनिके अलिकं त्वां भंसि। यदि अस्माकमार्या जननी तत्केन अलङ्कृता। दारकः अपेहि न गृहीष्यामि। रोदिषि त्वं। वसन्तसेना अश्रूणि प्रमृज्य जात। रोदिष्यामि। गच्छ। क्रीड। अलङ्कारमय कटिका पूरयित्वा कारक सौवर्णशक्तिकाम्। इति दारकमादाय निष्क्रांता रदनिका। इसका Hindi कुछ इस प्रकार है। मिट्टी के बर्तन के साथ मुझे वही सोने की गाड़ी दे दो। वसंत सेना धत तेरी, धत तेरी, क्या इस नाम को भी दूसरों की संपत्ति सताती है? हे भगवान, आप कमल के पत्तों से गिरने वाली पानी की बूंदों की तरह पुरुषों के शेरों के साथ खेलते हैं। इति सम्राट जात। मारू, तुम सुनहरी गाड़ी से खेलोगे। दारका राडानिके, यह क्या है? रदनिका बन गया। आर्या तुम्हारी माँ बन जाती है। दारक बन गया। आप मुग्ध मुख करके अत्यंत दयनीयता से परामर्श करती हैं। अभिनेत्री अपने आभूषण उतार देती है और रोती है।
अब तुम्हारी माँ का निधन हो गया है। घरों के लिए ये आभूषण और सोने की गाड़ी बनाओ। वसंत सेना राडानिके, आप थोड़ी सी बात कह रहे हैं। यदि हमारी कुलीन माता का श्रृंगार किससे होता है? दार कह दूर हो जाओ, मैं इसे नहीं लूंगा। तुम रो रहे हो। वसंत सेना आंसू पोंछते हुए जाओ, मैं रोऊंगा। जाओ पंत, भालू की टोकरी आभूषणों से भर दो। कारक सोने की टोकरी है। इतिदर कमादाया निष्क्रांत रदानिका।